हलो आल कैसे हूँ आप सब तो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आज सुबह से उनके दिल में क्या चल रहा था आपके लिए ठीक है तो चलिए देखते हैं कि आज सुबह से उनके दिल में क्या कुछ चल रहा था प्रीज काई कीज़े का एंजर इनिवर्स ओके तो देखते हैं कि क्या कुछ चल रहा था बॉटम अफ ता डेक देख लेते हैं बॉटम अफ ता डेक है डिस्पिटुशन का कार्ड जो तो मुझे बता रहा है कि आपकी पार्टनर सुबह से काफी अपने आपको बंदा हुआ महसूस कर रहे थे ऐसा नजर आ रहा है जैसे कि आप दोनों के बीच में कुछ अचानक से हुआ है कुछ अचानक से ऐसी चीज़े हुई है ठीके अचानक से ही बदलाव हो गया है अचानक से आपने सोचा भी नहीं था आटेंशन मुझे है यहां पर इनकी नजर आ रही है यह परसन लागाता और सोच रहे थे कि हाँ कैसे क्यूं हो गया यह सब है ना पावर का कार्ड है ओके सवन चक्रा नंबर सवन सवन ओके इनकी नकीजस है मुझे यहीं नजर आ रहा है कि आपके पाटनर काफी परिशान थे लेकिन इस परोसन काफी जादा अचे तरिके से डील भी कर रहे थे यहां पर मुझे नजर आ रहा है कि यह परोसन के लाइफ में ठीक है आप दोनों के रिलेशन से पर मुझे लगता है कि काफी जादा family issues है या कुछ ऐसा है जहां पर आपके पार्टनर stand नहीं ले पा रहे हैं आपके लिए आपके पार्टनर जो है कहीं हद तक अपने आपको बंदा हुआ मैसूस कर रहे हैं उसमें जकड़ा हुआ मैसूस क रहे हैं यह कोई action नहीं ले पा रहे हैं कई यहां तक इस person के दिल में चल रहा था आपके लिए stand लेने के बारे में क्योंकि इनकी intuitions guide कर रही है इनको कि हां तुमको करना है तो इनका जो crown चक्रा है इनको आने वाले कल की खबर है कि हां आने वाले कल में क्या होगा अगर यह action नहीं लेते हैं अगर यह आपके लिए stand नहीं लेते हैं तो इनका आने वाला कल कैसा होगा यह person को भली भाती पता है ठीक है और यहां पर यह वही है कि आपके partner बहुत ही strength के साथ बहुत ही power के साथ सारी चीज़ों को deal करने के बारे में इनके दिल में चल रहा था कि हां मु